हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Adelaide Strikers versus Perth Scorchers के बीच जो मैच होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो में आपको मैं Grand League के साथ स्मॉल लीग की टीम और यहाँ पे आपको बाय की पिक्स बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो का किसी पार्ट को स्किप मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक पे क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then इसको ज्वाइन कर लेना, Grand League में Rank 1 की फोटो लगी होगी। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखने की, टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो लिंक दिया है ना उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो जो ग्राउंड रहने वाला है वो रहने वाला है एडिलेड ओवल एडिलेड में। तो यहाँ पे एक्सपेक्टेड क्या रहने वाला है, आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 165 के अराउंड एवरेज स्कोर। बट यहाँ पे पूरे टूर्नामेंट में दो टीम ऐसी हैं, जैसे बिग बैश में आप मान लो पूरी दो टीम ऐसी जो सेकंड बैटिंग करती है तो आप मान के चलो कि 10 में से 7 मैच में वो हारती है और बहुत जल्दी आउट हो जाती है। जिसमें से आती है एक पर्थ स्कॉचर्स, एक आती है यहाँ पे मेलबर्न रेनेगेड्स। तो अगर इनकी टीम सेकंड बैटिंग करती है तो मेजोरिटी ऑफ चांस यही बनता है कि ये जल्दी आउट हो जाती है। और मैंने उनको इस सीज़न ही 2-3 सीजन से यही फॉलो करा जब से मैंने इनकी टीम बिग बैश को सही से फॉलो करा है। और उससे पहले भी अगर आप देखोगे तो मेलबर्न रेनेगेड्स भी ऐसा ही सेम कुछ करती है। तो सेकंड बैटिंग में ये प्रेशर हैंडल नहीं कर पाते चेस करने का, और यहाँ पे इनकी टीम कोलैप्स आती है। अगर इनकी टीम देखोगे तो एक से बढ़कर एक दिग्गज बैट्समैन अवेलेबल है। बाकी आते हैं स्क्वाड के ऊपर। तो यहाँ पे स्क्वाड देख सकते हो आप, इन्होंने अपना स्क्वाड अनाउंस किया है और कोई चेंज नहीं है। लास्ट मैच में जो स्क्वाड रहा था सारे, सारे प्लेयर सेम है। तो आप मान के चलो कि जो लास्ट मैच में प्लेइंग 11 आपको देखने को मिली थी तो वही प्लेइंग 11 आपको भी इस मैच में देखने को मिलने वाली है। और सेम बात करेंगे तो यहाँ पे होने वाला है आपके लिए एडिलेड स्ट्राइकर्स के लिए। तो यहाँ पे भी देखोगे तो जो इनके लास्ट मैच में जो प्लेइंग 11 टीम थे ऑलमोस्ट सारे वो प्लेयर आपको खेलते हुए नजर आएंगे। तो इनका भी मैंने देखा फर्दर कोई ऐसा चेंज स्क्वाड में बड़ा चेंज तो मुझे दिखा नहीं। कैरी है, एगर है, ब्रिक्स है, कॉनवे है, यहाँ पे देखो तो नेल्सन है, और कॉर्नर स्पेंसर है, यहाँ पे देखो तो रेंशो है, शॉर्ट है, सॉल्ट है, यहाँ पे स्कॉट है, शॉर्ट है, यहाँ पे सिडल है, वेलेंट है। यहाँ पे तो यहाँ पे देखोगे तो कोई चेंज नहीं, आपको लास्ट मैच वाली ही प्लेइंग 11 देखने को मिल जाएगी। और दोनों मैच जो परसों ही थोड़े दिन पहले अगर आपको याद हो तो इन दोनों टीम का सेम मैच, दोनों टीम का मैच हुआ था और दोनों टीम में से सेम ग्राउंड था और दोनों टीम सेम थी। तो यहाँ पे किसने विन किया था, यहाँ पे एडिलेड स्ट्राइकर्स ने विन किया था। तो मुझे लगता है कि अपने विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ कोई छेड़छाड़ करनी नहीं चाहिए एडिलेड स्ट्राइकर्स। तो लास्ट मैच में ये रहा था, आप देख सकते हो यहाँ पे टॉस का आपको थोड़ा बताया था कि जो टीम पहले टॉस जीतेगी 99% चांस है कि वो पहले फील्डिंग करना चाहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे हो सकता है बाकी यहाँ पे एक चेंज कर, मेरे को लगता है कि अगर टॉस जीतेगी यहाँ पे स्कॉचर्स को बैटिंग करनी चाहिए, क्योंकि सेकंड बैटिंग करते हुए इनकी टीम हमेशा कोलैप्स करती है, भले ही ड्यू ड्यू फैक्टर भले ही क्यों ना हो, फिर भी मेरे ख्याल से इनकी टीम को करनी चाहिए पहले बॉलिंग, बैटिंग करनी चाहिए अगर टॉस जीतती है। अदरवाइज मुझे पता है हंड्रेड परसेंट एडिलेड स्ट्राइकर्स toss जीतेगी तो पहले बॉलिंग ही करेगी, क्योंकि बाद में ड्यू फैक्टर आता है बॉलिंग करते हुए। तो यहाँ पे ड्यू फैक्टर के कारण बॉलिंग सही से नहीं आती और जो सेकंड टीम बैटिंग करती है वो इजीली चेस कर लेती है। बट यहाँ पे देखोगे तो एडिलेड स्कॉचर्स के केस में थोड़ा उल्टा पड़ जाता है कई बार। बाकी बात करोगे तो यहाँ पे आपको मान के चलो कि क्या प्लेइंग इलेवन रहने वाली है, फिलिप सॉल्ट ओपन करते हुए दिख जाएगा, जो कि बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म चल रहा था। अब लास्ट मैच में इसने फिफ्टी प्लस की इनिंग खेली और थोड़ा फॉर्म में नजर आया और अच्छे खासे टच में नजर आया, तो मुझे लगता है कि एक अच्छी इनिंग बिल्ड कर सकता है और फॉर्म में नजर आया। और दूसरी बात करें तो एक फॉर्म में बोल सकता हूँ कि ऐसा प्लेयर है कि इन और आउट वाला प्लेयर है कि बड़ी इनिंग खेलेगा नहीं तो जल्दी आउट हो जाएगा। और I think आपको पता हो तो ये एसेक्स ससेक्स शार्क्स के लिए खेलता है, T twenty blast, T twenty blast I think आपको पता हो तो ये इंग्लैंड में एक टी ट्वेंटी लीग होती है, जैसे इंडिया में IPL होती है ये वहाँ होती है। और फॉरेन ओवरसीज़ प्लेयर है Big Bash League में। तो मान के चलो ये थोड़ा हिटिंग टाइप प्लेयर है, या तो जल्दी आउट होगा या तो फिर तीस चालीस पचास साठ सत्तर रन बना सकता है अगर अच्छा सेट हो जाए, ठीक है। बाकी हिटिंग पे ज़्यादा भरोसा रखता है। बाकी यहाँ पे बात करोगे तो जैक वेदरल्ड जो इससे थोड़ा बेटर बैट्समैन है, यहाँ पे अगर भरोसे की बात करो मुझे तो जैक वेदरल्ड पे ज़्यादा भरोसा नजर आता है और यहाँ पे काफ़ी कंसिस्टेंट प्लेयर और बहुत बढ़िया प्लेयर है। और इसके बारे में सबसे खास बात बताता हूँ कि 2018 में जब एडिलेड स्ट्राइकर्स फाइनल जीती थी तो इसने फाइनल में सेंचुरी लगाई थी और फाइनल फाइनल मैच जितवाया था। तो बड़े मैच का बड़ा प्लेयर है और वेदरल्ड मैंने ज़्यादा मैच में इसको फ्लॉप होते हुए देखा नहीं है। तो मेरे ख्याल से लास्ट के दो मैच इतने अच्छे गए नहीं, मुझे लगता है कि वेदरल्ड की एक बड़ी इनिंग आने वाली है और मे बी वो कल भी हो सकती है। तो वेदरल्ड बहुत बढ़िया प्लेयर है और बहुत क्लास प्लेयर है, अपनी टीम में आप लेके चल सकते हो। बाकी यहाँ पे एलेक्स कैरी और वेदरल्ड, अभी लास्ट सीजन में तो क्या हुआ कि फिलिप सॉल्ट को उन्होंने बाय करा और इसलिए यहाँ पे ये ओपन करता है। But last to last season में आपको एक चीज़ देखने को मिलती कि यहाँ पे क्या था कि फिलिप्स यहाँ पे जैक वेदरल्ड और एलेक्स कैरी ओपन किया करते थे और इनकी partnership one of the best partnership हुआ करती थी और बहुत मतलब आई मतलब बिग बैश में जितने मैच होते थे उनमें से दस आधे मैच में तो इनकी अच्छी अच्छी पार्टनरशिप हुआ करती थी। तो दोनों की पार्टनरशिप बहुत अच्छी चलती है डेफिनेटली यहाँ पे जैक वेदरल्ड और एलेक्स कैरी की। तो यहाँ पे एलेक्स कैरी कैप्टन भी और विकेट कीपर भी, कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट भी आपको देते हुए दिख जाएगा एलेक्स कैरी। तो यहाँ पे अगर भरोसे की बात करें तो ये दो भरोसे वाले प्लेयर हैं। ये बात करें तो यहाँ पे आ, थोड़ा इन और आउट वाला प्लेयर है। बाकी एलेक्स कैरी तो अभी रिसेंट में ही जो फाइनल मैच रहा था टी ट्वेंटी, वो फिफ्थ ओडीआई मैच इंग्लैंड में जाके उसमें इसने मैक्सवेल के साथ सेंचुरी लगा के फाइनल मैच भी जितवाया। तो इंटरनेशनल लेवल में भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है। I think आपने इसको इस ईयर दिल्ली कैपिटल्स के लिए भी खेलते हुए देखा होगा। Then यहाँ पे मैथ्यू रेंशो है जो कि इस ईयर अभी तक इतने अच्छे फॉर्म में नजर नहीं आया और लास्ट मैच में रन आउट हो गया। बट मुझे कहीं ना कहीं गट फीलिंग से अपने अंदर से मुझे पता है कहीं ना कहीं कि यहाँ पे मैथ्यू रेंशो जल्दी एक दो मैच में एक अच्छी इनिंग खेलने वाला है, क्योंकि एक बहुत बढ़िया प्लेयर है, टेस्ट टाइप प्लेयर है, ऑस्ट्रेलिया के लिए टेस्ट मैच में खेल चुका है इंटरनेशनल लेवल पे और लेफ्ट हैंड का लेफ्ट हैंड काफ़ी क्लास प्लेयर है। और दूसरी बात करें तो एक पार्ट टाइम बॉलर भी है, तो आपको आपको दो रोल करते हुए देख सकते हैं यहाँ पे, बैटिंग से भी बॉलिंग से भी मैथ्यू रेंशो। बाकी अगर बात करोगे फिलिप सॉल्ट के बारे में एक चीज़ और बता देता हूँ कि अपोनेंट टीम में जो है वो जेसन बैरनडॉर्फ है। तो जेसन बैरनडॉर्फ की सबसे खास बात यह है कि उसकी बॉल स्टार्टिंग में बहुत स्विंग होती है, तो मुझे लगता है कि स्विंग को फिलिप सॉल्ट शायद कल जेसन बैरनडॉर्फ जल्दी निकाल सकता है। मेरे मन में थोड़ा है, तो इसलिए Grand League में आप ये ट्राई करना है इसको ड्रॉप करने का और बैरनडॉर्फ को लेने का।
बाकी बात करो कि यहाँ पे जॉनथन वेल्स के जाने वाला लास्ट ईयर का सबसे बड़ा बढ़िया ईयर रहा और इसने जितने जितने मैच लास्ट ईयर खेले और सब मैच में से इसने दस में से आठ मैच में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करी और कंसिस्टेंट काफ़ी रहा था। इसने फिनिश बहुत अच्छी किया था हर मैच में, तो एक बहुत अच्छा फिनिशर है जॉनथन वेल्स, तो इसलिए मैं टीम में लेके स्मॉल लीग में तो इसलिए जाऊँगा कि बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे हो जाएगा, अगर टॉप ऑर्डर चलता है तो बैटिंग नहीं आएगी, अदरवाइज आप Grand League के लिए बहुत सुपर पिक आपके लिए बन सकता है, क्योंकि अगर जिस केस में दो तीन विकेट जल्दी गिरते हैं तो जॉनथन वेल्स के वो कैपेबिलिटी है कि आप टीम को संभाल भी सकता है। बाकी यहाँ पे मैथ्यू शॉर्ट है, ओके ओके प्लेयर है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, डार्सी शॉर्ट का भाई है और मेरे ख्याल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं मेरे लिए। ओके ओके पिक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंस मैं देने वाला नहीं हूँ क्योंकि बैटिंग ऑर्डर भी नीचे और पार्ट टाइम बॉलिंग करता है, बट मुझे लगता नहीं बॉलिंग वगैरह मिलने वाली है। बाकी राशिद खान तो मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की पिक होने वाला है, आ, क्योंकि पर्थ स्कॉचर्स में जितने प्लेयर है वो स्पिनर्स को इतना पसंद नहीं खेलते करते खेलना, और यहाँ पे जितना बता सकता हूँ तो राशिद खान बैटिंग से भी अब अच्छे खासे पॉइंट दे रहा है और यहाँ पे वैसे देता था बट अब काफ़ी टाइम बाद एक बैटिंग में अच्छे टच में नजर भी आया है और प्लस बॉलिंग से भी पॉइंट देगा, मुझे लगता है एक दो विकेट एटलीस्ट निकाल के देगा ही देगा। तो यहाँ पे राशिद खान मेरे लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की पिक होने वाला। Then आता है डैनियल वॉरेल जो कि बैटिंग काफ़ी अच्छी कर लेता है, और दूसरी बात करें बैटिंग के साथ साथ ये आ, मेन करे बैट बॉलिंग तो चार ओवर कंप्लीट करेगा, स्टार्टिंग में इसकी बॉल भी स्विंग होती है और काफ़ी अच्छा टूर्नामेंट इसका जा रहा है, हर मैच में एक या दो विकेट निकाल के दे रहा है और पहले मैच जो रहा था उसमें इसने साठ रन भी मारे थे इस पोजीशन में आके जब इनकी टीम के विकेट जल्दी गिर गए थे। तो डैनियल वॉरेल बहुत अच्छा प्लेयर है और अपनी टीम में आप ट्राई कर सकते हो और चार ओवर में ऑलमोस्ट हर मैच में इसने अच्छी परफॉर्मेंस दी। देना था डैनी ब्रिक्स, ये भी ससेक्स शार्क्स के लिए खेलता है जिसमें फिलिप सॉल्ट खेलता है टी ट्वेंटी ब्लास्ट में, तो दोनों सेम टीम के प्लेयर है डैनी ब्रिक्स और यहाँ पे फिलिप सॉल्ट। पर मुझे लगता है कि डैनी ब्रिक्स ठीक ठाक प्लेयर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है और वहाँ भी इसका बहुत अच्छा रिकॉर्ड है और ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में भी रिप्रेजेंट कर चुका है इंग्लैंड को, तो अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, ज़्यादा लंबा टाइम खेला नहीं बट अच्छा प्लेयर है और टी ट्वेंटी लेवल का एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा अच्छा है इसके बाद और ठीक ठाक बैटिंग भी कर लेता है। बाकी यहाँ पे देना था वेस एगर जो बैटिंग भी अच्छी कर लेता है और कंसिस्टेंट विकेट टेकर बॉलर है और I think आपको नहीं पता तो इसका ये, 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 ये टूर्नामेंट तो अच्छा जा ही रहा है, इससे पहले भी अगर आपने डोमेस्टिक में फॉलो कराओ तो इसको मैंने डोमेस्टिक लेवल पे फिफ्टी फिफ्टी ओवर में कई बार पाँच पाँच विकेट निकालते हुए भी देखे हुए वेस एगर को। Then आता है पीटर सिडल जो इंटरनेशनल लेवल का एक्सपीरियंस्ड प्लेयर है और टेस्ट मैच में और इंटरनेशनल लेवल में वनडे में बड़े लंबे टाइम से खेला ऑस्ट्रेलिया के लिए, तो एक्सपीरियंस बहुत इसके पास है। और पहले दूसरा मैच जो रहा था इस टूर्नामेंट में एडिलेड स्ट्राइकर था, उसमें इसने पाँच विकेट भी निकाले थे। तो इनके जो बॉलर है ना, एक से बढ़कर एक बॉलर है, तो पाँच लोग पांचों बॉलर में कोई कम नहीं, आप किसी को भी ले सकते हो, खासकर से राशिद खान को मत भूलना। बाकी इन चारों में से किसी भी दो को ले लो, खासकर से यहाँ पे अगर ब्रिक्स को ब्रिक्स को डालो तो वॉरल, सिडल और एगर में से किसी दो को पिक कर लो और यहाँ पे बात करो राशिद खान, तो इनकी टीम से तीन बॉलर मैं शायद पिक करके जाने वाला हूँ क्योंकि इनकी टीम के पास बहुत अच्छे बॉलर्स अवेलेबल है। बाकी आते हैं अपोनेंट टीम के पास, जब बॉलिंग करने करने वाले तो ये पांच बॉलर बॉलिंग करने वाले हैं और चार चार ओवर करते हुए दिख जाएंगे। बाकी आपको पार्ट टाइम बॉलिंग यहाँ पे मैथ्यू रेनशो भी करते हुए दिख सकता है, ऑफ स्पिन डालता है और यहाँ पे मैथ्यू रेनशो ऐड कर लेना, पार्ट टाइम कर सकता है किसी भी सिचुएशन पे।
बाकी इनकी टीम में देखोगे तो स्टारों से भरी हुई लाइनअप है, कॉलिन मुनरो है, यहाँ पे जेसन रॉय है, लाइम लिविंगस्टन है, मिचेल मार्श है, तो चार ऐसे प्लेयर है कि जो एक बंदा अगर अच्छा दिन भी हो तो अकेले दम पे मैच जिता सकता है। बट वही बात है ना कि अगर आ, इनकी टीम में वही बात है कि पर्थ स्कॉचर आज नहीं पहले टाइम से इसको देखता आ रहा हूँ कि जब एक कोलैप्स होती है सेकंड इनिंग में तो एक कोई प्लेयर बड़ा सा बड़ा प्लेयर क्यों ना हो ये ढह जाते हैं। तो यहाँ पे बात करें जॉश इंग्लिस, जिसका लास्ट ईयर बहुत ज़्यादा बढ़िया गया था और अभी रिसेंट में जो इनका डोमेस्टिक का टेस्ट मैच होता है ऑस्ट्रेलिया में, उसमें ये डेढ़ सौ रन मार के आ रहा है, डेढ़ सौ से ऊपर रन, बट अच्छी फॉर्म में था। बट जैसे ही Big Bash League में आया बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म नजर आ रहा है। बैटिंग से ल, पहले मैच से तो अभी बैटिंग से इतना अच्छा टच में नहीं है, प्लस विकेट कीपर है तो ओपनिंग कर रहा है तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट दे सकता है। तो आप चाहो तो क्रेडिट एडजस्टमेंट के लिए अपनी टीम में ले सकते हो, बट फॉर्म में इतनी अच्छी नजर नहीं आ रहा। Then Jason Roy के बारे में बात करें तो जेसन रॉय भी अगर आप पूरा देखोगे ना अभी, I think अगर आपको याद हो, आ, Cricket जो अभी स्टार्ट हुआ है वो अगस्त के आसपास से हुआ है। इनका पहला जो सीरीज़ हुआ था इंग्लैंड का उसमें हुआ था आयरलैंड के साथ, तो उसमें जेसन रॉय बिल्कुल फ्लॉप रहा था। आयरलैंड के अगेंस्ट तीन मैच खेले और तीनों मैच में मेरे ख्याल से किसी मैच में दो मैच में जीरो पे आउट हुआ था और एक मैच में भी जल्दी निकल गया था। और बस उसके बाद देखोगे तो यहाँ पे इसने फिर इंटरनेशनल लेवल पे ऑस्ट्रेलिया के साथ खेला, उसमें फ्लॉप रहा। उसके बाद इसने अभी रिसेंट में ही जो टी ट्वेंटी जो सीरीज रही थी अफ्रीका के उसमें फ्लॉप रहा। तो अभी तक बिल्कुल फ्लॉप चल रहा है। पहले मैच में थोड़ी अच्छी इनिंग करते हुए दिख रहा था, बट इसने फिर वही अपनी कहते हैं ना कि अच्छे इनिंग को अपने फालतू में विकेट देकर चला गया, वही वाली काम करके गया। टच में टच में अच्छे नजर आ रहा था, बट एक बड़ी इनिंग में कन्वर्ट नहीं कर पाया। बाकी कॉलिन मुनरो बहुत बेकार फॉर्म में चल रहा है, सिर्फ एक मैच है बिग बैश में इसने फोर्टी नाइन रन मारा था, जो दूसरा मैच रहा था। और उससे पहले अगर I think आपको याद हो इनका जो डोमेस्टिक मैच होता है, अगर आप मेरे को रेगुलरली फॉलो करते हो तो इनका जो डोमेस्टिक मैच हुआ था जो न्यूजीलैंड में होता है फिफ्टी फिफ्टी ओवर का, उसमें फॉरवर्ड फॉरवर्ड करके फॉरवर्ड फॉरवर्ड करके उसमें अगर आपको पता हो तो कॉलिन मुनरो तीन मैच खेला था डोमेस्टिक लेवल में, जिसमें ज़्यादा बड़े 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 प्लेयर भी अवेलेबल नहीं थे, उसमें भी तीनों मैच फ्लॉप रहा था। तो मुनरो भी अपने अच्छे टच में नज़र नहीं आ रहा, तो मुनरो भी अपनी फॉर्म में नहीं है, खासकर से सामने राशिद खान है तो और दिक्कत देने वाला है। बाकी बात करूँगा लैम लिविंगस्टन, जो कि इंग्लैंड की डोमेस्टिक का सुपर स्टार बैट्समैन है और बहुत बढ़िया प्लेयर है। लैम लिविंगस्टन मिस मत करने वाली बात नहीं करना, क्योंकि ये आपको दो काम कर सकता है, एक तो बैटिंग और I think last match में बॉलिंग नहीं करी तो ये बॉलिंग भी कर लेता है, आपको मैं एडिशनल बात बता रहा हूँ। तो इसने डोमेस्टिक लेवल पे ये खेलता है वहाँ पे लैंकेशायर के लिए और ओपन करता है और बहुत बड़ा हिटर है, दस में से सात मैच या आठ मैच में अच्छी परफॉर्मेंस करता है और बॉलिंग भी अच्छी करता है, तीन से चार ओवर एक आधा विकेट निकाल के दे सकता है अगर ये चार ओवर डाले। और यहाँ पे लास्ट ईयर भी पर्थ स्कॉचर्स के लिए खेला था और लास्ट ईयर बहुत बढ़िया गया था इसका, इसने मे बी एक दो मैचेस तो अपने दम पे जितवाए थे। तो एक ऐसा प्लेयर है, हिटिंग हिटिंग पे बिलीव रखता है, बट यहाँ पे बड़ी इनिंग मुझे अपने दम पे जिताने की पूरी उम्मीद रखता है। तो तीन ऐसे प्लेयर की टीम अवेलेबल है जो अपनी टीम पे मैच लड़ सकते हैं। सामने चौथा ऐड कर लो तो यहाँ पे मिचेल मार्श, जो रिसेंट में काफ़ी अच्छे टच में नजर आया, then IPL में इंजर्ड हो गया, उसके बाद बॉलिंग नहीं कर रहा था पूरे बिग बैश में अभी तक और लास्ट में तो चार ओवर करे और दो विकेट लेके गया, तो बॉलिंग भी कर रहा था, इसलिए इसको मिस करने का कोई चांस बनता नहीं और वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी के लिए भी अच्छी पिक बन जाता है मिचेल मार्श। तो ये चार प्लेयर रहने वाले इंपॉर्टेंट, जिसमें से फॉर्म में बात करें तो ये मुनरो तो बहुत बेकार फॉर्म में चल रहा है और दूसरे नंबर पर बात करो तो यहाँ पे ये भी ज़्यादा अच्छे टच में नहीं है। लास्ट पाँच छः महीने से बात करोगे जॉश इंग्लिश भी इस साल इतने टच बिग बैश में नज़र नहीं आया। बाकी लिविंगस्टन और मिचेल मार्श अच्छे टच में है और लास्ट टू लास्ट मैच पचास करके भी आ रहा है। Then आता है एस्टन टर्नर, I think आपको उसको याद हो तो मोहाली में इंडिया के जिसने 84 रन की इनिंग खेली थी वनडे में फिफ्टी फोर्टी सिक्स कुछ बॉलों में और मैच इंडिया हार गई थी। बट उसके बाद उसने अभी बिग बैश में वापस खेल रहा है और बिग बैश में भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस की, इंटरनेशनल लेवल पे तो अपनी कोई छाप छोड़ नहीं पाया, बट बिग बैश में अभी तक जो स्टार्टिंग के दो तीन मैच रहे थे वहाँ इसने काफ़ी अच्छी हिटिंग पावर करके और अच्छे काफ़ी मैच अच्छा खेले। बट यहाँ पे बैटिंग ऑर्डर देखोगे तो टॉप ऑर्डर बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, अगर चल जाता है तो यहाँ पे इसकी बैटिंग नहीं आएगी, इसलिए मैं शायद इसको स्मॉल लीग में ना लूँ। बाकी Grand League में ट्राई करना, क्योंकि देखो सामने अच्छे खासे बॉलिंग अटैक है, राशिद खान, पीटर सिडल, वेस एगर, तो यहाँ पे मुझे लगता है कि विकेट मिल जल्दी आ सकते हैं, बैटिंग आ सकती है, तो Grand League में ट्राई करना। Then Aaron Hardie part time batsman और पार्ट टाइम बॉलर है, तो यहाँ पे इतना भरोसे वाला प्लेयर नहीं। बाकी जायर रिचर्डसन इनकी टीम का सबसे फेवरेट और बेस्ट बॉलर मुझे लगता है, क्योंकि ये बंदा यार इसको देख के लगता है कि हाँ पॉइंट देगा, चार ओवर डालेगा तो एक या दो विकेट देगा, प्लस बैटिंग से ही पॉइंट देता है और फील्डिंग भी कर लेता है। तो जायर रिचर्डसन को मिस नहीं करने वाला मैं। Then Andrew टाई ने अपना एक्शन चेंज किया और ठीक ठाक है, लास्ट में से दो विकेट लेके आ रहा है और काफ़ी टाइम से इसने विकेट नहीं निकाली इतने जितना ही जाना जाता है, चार चार पाँच पाँच विकेट निकालता था पहले। और I think आपने इसको IPL में राजस्थान रॉयल्स के लिए भी खेलते हुए देखा होगा। यहाँ पे आपने लिविंगस्टन को भी राजस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हुए देखा होगा लास्ट टू लास्ट ईयर। यहाँ पे तो काफ़ी ऐसे ऐसे प्लेयर थे जो खेले हैं IPL में भी। यहाँ पे जाए, यहाँ पे टाई को आपने देखा होगा, तो टाई ने नकल बॉल का इन्वेंशन किया था, मतलब इन्वेंशन नहीं बोलता हूँ कि पहले तो बॉल डालते थे नकल, बट यहाँ पे जो वापस ट्रेंड वापस लाया था वो नकल बॉल का ही लाया था, बट अभी इतने अच्छे टच में नजर नहीं आता। ठीक ठाक प्लेयर है, बट वो जो टाई को हम जानते हैं वो टाई अब इतना दिखता नहीं है, ठीक प्लेयर है। बाकी रिचर्डसन ज़्यादा भरोसेमंद है। बाकी चार ओवर कंप्लीट करेगा, डेथ में बॉलिंग करेगा, विकेट देता है। Then Jason Behrendorff के बारे में सबसे खास बात यह है कि ये पावर प्ले का बॉलर है, तो यहाँ पे स्टार्टिंग के जो चार ओवर रहने वाले पावर प्ले के, ये वहाँ आपको बॉलिंग करते हुए दिखेगा और वहाँ पे सबसे बेस्ट चांस बनता है कि विकेट निकालने का। I think अगर आपको एक सीरीज़ याद हो जब इंडिया आई थी 2017 के आसपास ऑस्ट्रेलिया, तब इसने इंडिया के चार विकेट जल्दी विकेट निकाल दिए थे टी ट्वेंटी में। विराट कोहली था, उसमें था रोहित शर्मा, शिखर धवन और मनीष पांडे, तो चार विकेट इसने शुरू के छः ओवर में ही निकाल दिए थे। तो ऐसा है कि पावर प्ले का, क्योंकि इसकी बॉल स्टार्टिंग में बहुत स्विंग होती है और मुझे लगता है कि अपोनेंट टीम में जो फिलिप सॉल्ट है वह स्विंग को इतना अच्छा नहीं खेलता, तो मुझे लगता है Philip Salt versus Jason Behrendorff आपको कल देखने को मिलने वाला है। बाकी यहाँ पे तो स्टार्टिंग में विकेट देखो, डेथ में तो मेरे ख्याल से इतनी कोई इसकी बॉलिंग की इतनी वैल्यू नहीं है। बाकी I think दो हज़ार उन्नीस के वर्ल्ड कप में भी आपने इसको देखा होगा, चार विकेट निकाले थे एक मैच में। फवाद अहमद है, ओके स्पिनर अच्छा खासा बॉलर है और कंटिन्यूस विकेट निकालता है, बट लास्ट मैच में थोड़ा फ्लॉप गया है। Grand League टाइप पिक है, स्मॉल लीग में इतना प्रेफर नहीं करने वाला। बाकी बॉलिंग में देखोगे तो यहाँ पे बेहरेनडॉर्फ है, क्योंकि मैंने जैसे बोला कि power play bowler power play में विकेट लेगा, नहीं तो अदरवाइज इससे विकेट की एक्सपेक्टेशन मत करना। Then जाय रिचर्डसन सबसे बेस्ट बॉलर है, टाई इनके सेकंड बेस्ट बोलूँगा क्योंकि इसके बाद थोड़ी वेरिएशंस वगैरह है। बाकी फवाद अहमद मिडिल ऑर्डर में चार ओवर अपने कंप्लीट करेगा। Then Mitchell Marsh ने लास्ट मैच में बॉलिंग करी, हार्ड इंपॉर्टेंट रहने वाला नहीं है। तो सब कुछ देखते हैं, यहाँ पे थोड़ा क्रेडिट का इशू आएगा तो यहाँ पे आपको एक बड़ा प्लेयर छोड़ना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे छोड़ा जेसन रॉय को, क्योंकि बहुत क्रेडिट यूज़ हो रहा था जेसन रॉय से, तो मैं जेसन रॉय को थोड़ा छोड़ के गया हूँ।
और क्योंकि मेरे पे क्रेडिट अवेलेबल नहीं हो पा रहा। बाकी मैंने एलेक्स कैरी को लिया है। ग्यारह प्लेयर आपके डिस्कस करता हूँ। पहले मैंने एलेक्स कैरी को लिया है, यहाँ पे दूसरा बताया तो मैंने जैक वेदरल्ड को लिया है, मुनरो को लिया क्योंकि मुनरो और रॉय में से मैंने किसी एक को लेना। अगर मैं रॉय को लेता हूँ क्योंकि रॉय मुझे थोड़ा अच्छा टच में नजर आया अगर देखा जाए, बट मैं रॉय को लेता हूँ फिर मुझे आठ ग्रेड में कोई अच्छा बॉलर प्लेयर नहीं मिल पा रहा, इसलिए मैं यहाँ पे जा रहा हूँ रॉय की जगह मुनरो के साथ, ठीक है। बाकी वेल्स आपके लिए Grand League पिक रहेगा। सॉल्ट को लिया जो लास्ट मैच फिफ्टी करके आ रहा है, बट Grand League में मिस करना है, जैसे कि मैंने कहा जेसन बैरेंडॉफ वर्सेस सॉल्ट आपको देखने को मिल सकता है। बाकी यहाँ पे टर्नर जो बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे होगा, इसलिए मैं इसको स्मॉल लीग में पिक नहीं कर रहा। बाकी अगर आप देखोगे तो बैनक्रॉफ्ट लास्ट मैच में नहीं खेला और यहाँ पे यूज़ कर, मैं टीम इसका सही से यूज़ नहीं कर रही क्योंकि बहुत अच्छा ओपनर प्लेयर है और इंटरनेशनल लेवल पे टेस्ट में खेल चुका है ऑस्ट्रेलिया के लिए। बाकी और मुझे कोई इंपॉर्टेंट दिखता नहीं। बाकी अगर ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे तो यहाँ मैंने लिया मिचेल मार्श, लाइम लिविंगस्टन। बाकी नीचे कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको एक प्लेयर मैं जरूर रिकमेंड करूँगा, वो है यहाँ पे मैथ्यू रेंचो, जो स्मॉल लीग के लिए बहुत अच्छा प्लेयर है और Grand League के, बट मेरे पे क्रेडिट अवेलेबल नहीं है, तो मैं इसी को ले लेता यहाँ पे मैथ्यू रेंचो को नौ क्रेडिट में। बाकी देखोगे तो यहाँ पे मैंने लिया है राशिद खान, जाय रिचर्डसन, डैनियल वॉरल और एगर। तो यहाँ पे साढ़े आठ क्रेडिट है, मुझे सिर्फ एक ही अच्छा ऑप्शन नजर आता है, या तो आप टाई ले लो या इनके दो बॉलर कंप्लीट कर लो, या तो आप जो लो जॉश इंग्लिश को विकेट कीपर क्योंकि कैचिंग स्टंपिंग का पॉइंट देगा और बैटिंग में अगर स्टार्टिंग में बीस पच्चीस भी रन कर जाता है और एक दो कैच कर जाता है तो चालीस चालीस पैंतालीस पॉइंट वैसे भी दे सकता है। तो आप चाहो तो यहाँ पे इसके जा सकते हो या फिर आप टाई का जा सकते हो। अगर टाई दो विकेट लेता है पचास से ऊपर पॉइंट देगा और थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेता है। तो आपके पास दो ऑप्शन फुल अवेलेबल है। स्मॉल लीग की मेरी ये टीम रह सकती है। बाकी क्रेडिट पूरा यूटिलाइज हो गया, थोड़ा क्रेडिट का इशू आ रहा है, नहीं तो मैं रॉय को लेना चाहता हूँ मुनरो की जगह, और यहाँ पे मैं लेना चाहता हूँ पीटर सिडल को, और यहाँ पे तीसरा मैं इंग्लिश की जगह लेना चाहता हूँ यहाँ पे मैथ्यू रेंशो को। तो ये दो तीन चीज़ करना चाहता हूँ। बाकी क्रेडिट अवेलेबल नहीं है। कैप्टन मैंने किया यहाँ पे दो ऑप्शन है मेरे कैप्टन के लिए, थोड़ा देखा जाए अगर मिचेल मार्श इस मैच में बॉलिंग कर जाए तो अच्छा ऑप्शन बन सकता है। बाकी आप चाहो तो ये कर सकते हो, राशिद खान को कैप्टन कर सकते हो, वाइस कैप्टन कर सकते हो मिचेल मार्श को। तो कैप्टन मेरा ही सकता है, वाइस कैप्टन ही, या फिर मैं रिवर्स कर दूंगा टॉस के बाद, इसको कैप्टन कर लूँगा, इसको वाइस कैप्टन, जो भी हमको टेलीग्राम पे अपडेशन दे दूंगा मैं। बाकी कैरी भी आपके पास अच्छा ऑप्शन है और फर्स्ट डाउन बैटिंग करने में विकेट कीपिंग कर रहा है, तभी आपके पास एक अच्छा ऑप्शन एलेक्स कैरी भी है जो कि बहुत कंसिस्टेंट है अगर मिचेल मार्श के कंपैरिजन में अगर कंपेयर करो तो। और बाकी अगर देखोगे तो Grand League में बता दूंगा आपको, स्मॉल लीग में आपको टेम्परेरी टीम ये देखने को मिल सकती है, या फिर मैं टाई की जगह इंग्लिश को ही ले सकता हूँ। तो मान के चलो मेरी ये टेम्परेरी टीम है स्मॉल लीग की, कैप्टन वाइस कैप्टन है। बाकी Grand League की ये दो टीम आपके लिए मैंने क्रिएट करी, आप देख सकते हो। यहाँ पे मैंने यहाँ पे जोनाथन वेल्स को लिया, किसकी जगह वेल्स को लिया यहाँ पे देखोगे तो सॉल्ट की जगह लिया, जैसे कि मैंने कहा बैरन डॉफ वर्सेस यहाँ पे देखने को मिल सकता है। मैंने इसको लिया है सॉल्ट की जगह क्योंकि अच्छा फिनिश करता ही है। बाकी यहाँ पे मुनरो की जगह रॉय को लिया है। यहाँ पे मैंने देखो तो कोई चेंज नहीं किया, बॉलिंग में कोई चेंज नहीं किया। यहाँ पे मैंने जाय रिचर्डसन को इसलिए ड्रॉप करा क्योंकि नौ क्रेडिट में तो वहीं पे क्रेडिट अवेलेबल नहीं हो रहा है, नहीं तो मैं रॉय को नहीं ले पा रहा अगर मैं इसको ले पाता हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे फवाद अहमद को लिया है जाय रिचर्डसन की जगह, यहाँ पे फिर रॉय को लिया। कैप्टन किया मैंने इसको, वाइस कैप्टन किया है मैंने एलेक्स कैरी को। आपके पास दूसरी जो Grand League की टीम है वो होने वाली है यहाँ पे मैंने एलेक्स कैरी और ये सॉल्ट को रखा है, यहाँ पे इसको रखा है, then Turner को रखा है, यहाँ पे मैंने जॉय जेसन रॉय और इसको दोनों को ड्रॉप कर दिया। फिर मैंने थोड़ी यहाँ पे मुनरो को दोनों को, मुनरो को ड्रॉप करा। उसके बाद मैंने यहाँ पे रेंशो को ले लिया, जो कि मैंने बोला कि मिडिल ऑर्डर का बहुत अच्छा प्लेयर है और टेस्ट का बहुत अच्छा प्लेयर है। बाकी यहाँ पे मैंने इसी को रखा है। यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में ज़्यादा चेंज नहीं किया, आप चाहो तो पीटर सिडल ले सकते हो अगर क्रेडिट अवेलेबल हो। बाकी जायर रिचर्डसन के आती हूँ कैप्टन मैंने कि यहाँ पे लिविंगस्टन, क्योंकि काफ़ी अच्छा हिटर है और बॉलिंग भी डाल सकता है पार्ट टाइम सरप्राइजिंगली। बाकी राशिद खान वाइस कैप्टन। अब आते हैं बाई के पिक्स के ऊपर। देखो बाई की मुझे दो ही पिक्स अच्छी नजर आई है, ठीक बोल सकता हूँ, जिसे मैं सबसे बढ़िया पिक बोलूँगा यहाँ पे गुड भी लिखा मैंने आगे, राशिद खान 36 पॉइंट मुझे लगता है ईजिली दे सकता है, क्योंकि जो पर्थ स्कॉचर्स की टीम जब की विकेट जल्दी गिरती है तो फिर विकेट देते जाते हैं। और दूसरी बात करें यहाँ पे राशिद खान को खेलना इतना पसंद नहीं करते, मुनरो वगैरह रॉय हो या फिर कोई भी स्पिनर को इतना खेलना पसंद नहीं करता। और Rashid Khan number one T twenty bowler है और अब तो इसको T twenty player of the decade का भी अवार्ड मिला है। तो यहाँ पे राशिद खान को तो मेरे ख्याल से दो विकेट मुझे लगता है कि दे के देगा, प्लस कुछ रन मार के दे सकता है और 10-15 रन भी मार जाए, एक आधा कैच कर जाए तो ऑल ओवर 50 के ऊपर पॉइंट दे सकता है। तो राशिद खान मेरे लिए गुड पिक रहेगा बाई की। बाकी मिचेल मार्श को मैंने लेस क्यों रखा है, देखो इसका यही है कि लास्ट मैच में इसने बॉलिंग करी, बट क्या पता फिर लिविंगस्टन बॉलिंग करे, क्या पता इस मैच में ये बॉलिंग ना करे, तो यहाँ पे थोड़ा इस पर रहेगा शंका बनी रहेगी कि बॉलिंग करेगा नहीं करेगा। अगर करेगा तो 42 पॉइंट मुझे लगता है दे सकता है, क्योंकि बैटिंग करेगा बॉलिंग करेगा, एक आधा विकेट भी देता है तो दे सकता है। बाकी मैं गुड में रखूँगा यहाँ पे Rashid Khan may be the good pick for you. तो I think सारे पॉइंट्स कवर कर दिए, हर चीज़ कवर करने की कोशिश करिए। तो वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबाना और घंटी दबाना, ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूँ। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो, कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछो मैं रिप्लाई करूँगा जब भी रीड करूँगा। और टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना, वीडियो के नीचे जहाँ कमेंट करते हो वहाँ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे आप उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then इसको ज्वाइन कर लेना। Grand League में Rank 1 की फोटो लगी होगी। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो लिंक दिया है ना उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।